हेलो जी, नमस्कार। हमारी channel DP's kitchen veg and vegan में आप सबका दिल से स्वागत है। हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, उसी के साथ में बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशंस को क्लिक करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। शुक्रिया, धन्यवाद। आज हम बनाएँगे अंगूर मटर की सब्ज़ी। इसके लिए हमने सीडलेस अंगूर को आधा कट करके एक कप लिया है। हरे मटर को पार बॉईल करके उसमें नमक डाल के एक कप लिया है। आधा कप फ्रेश नारियल को कद्दूकस करके लिया है। आधा कप धनिया पत्ती को बारीक काट के लिया है। आधा कप नारियल का दूध लिया है। ये हमने रेडीमेड लिया है, स्टोर बोट है। आप घर में भी नारियल का दूध निकाल के यूज़ कर सकते हैं। उसके मसाले के लिए लिया है एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच अदरक मिर्ची की पेस्ट, एक छोटी चम्मच करी लीव्स का चूरा, एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच काली मिरी का पाउडर, एक छोटी चम्मच शक्कर। हमने एक पैन में एक बड़ा चम्मच तेल को गरम कर लिया है। अब इसमें जीरा डाल के भून लेंगे। इसी के साथ में हम अदरक मिर्ची की पेस्ट भी डाल के भून लेंगे। गैस की फ्लेम को स्लो रखना है। करी लीव्स मिला लेंगे। और नारियल का दूध भी डाल के मिला लेंगे। दो चम्मच पानी डालेंगे उसमें और उसे अच्छे से मिला के उबाल लेंगे। गैस की फ्लेम स्लो ही रखनी है, बिल्कुल भी तेज़ नहीं करनी है और कंटिन्यूसली मिलाते रहना है, नहीं तो नारियल का दूध फट भी सकता है। अच्छा उबाल आ गया है। अब हम इसमें हमारे कटे हुए अंगूर डाल देंगे, उबले हुए मटर भी डाल देंगे, घिसा हुआ नारियल भी डाल देंगे, धनिया पत्ती भी डाल देंगे, नमक भी डाल देंगे काली मिरी का पाउडर भी डाल देंगे और शक्कर भी डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिला लेंगे। ये बहुत ही आसान सब्ज़ी है, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी है। तीखी भी लगती है, मीठी भी लगती है, बहुत बढ़िया लगती है। चावल के साथ भी बढ़िया लगती है। आप जीरा राइस के साथ भी सर्व कर सकते हो, प्लेन राइस के साथ भी सर्व कर सकते हो, नान, पराठा, पूरी सभी के साथ सर्व कर सकते हो और ऐसे भी खा सकते हो। बहुत टेस्टी लगती है, आप ज़रूर बनाइएगा। इस सब्जी के सारे इंग्रेडिएंट्स के मेजरमेंट और total step by step procedure हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप ज़रूर बनाइएगा। अब सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और उसी के साथ में बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन को भी क्लिक करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। हमारी सब्जी रेडी है, इसे बिल्कुल गलाना नहीं रहता है, थोड़ी क्रंची रखनी होती है तभी स्वाद आता है। अब हम इसे ढककर दो मिनट पकाएँगे, बाद में गैस बंद करके फिर से दो मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे और बाद में सर्व कर देंगे। स्लो फ्लेम पे ही पकाना है। चेक कर लेंगे। सब्जी रेडी है, अब गैस बंद कर देंगे और ढक्कन लगा के दो मिनट तक रहने देंगे, बाद में सर्व करते हैं। हमने अंगूर मटर की सब्जी फ्राइड कैशू नट से गार्निश करके सर्व की है। ये सब्जी बहुत ही आसान, बहुत ही जल्दी और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप हमारी रेसिपी से एक बार ज़रूर बनाकर हमें बताइएगा कि हमारी रेसिपी आपको कैसे लगती है। शुक्रिया, धन्यवाद।